बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस लाइव सेशन में। आज हम बात करेंगे बच्चों क्लास इलेवेंथ के Economics सब्जेक्ट के sample question paper with solution के बारे में, जो कि आपके term 1 2021 के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपकी टाइमिंग है 90 मिनट्स की, मैक्सिमम मार्क्स हैं 40, और आपको अपने सभी सब्जेक्ट के सामान्य निर्देश जरूर पढ़ने चाहिए। इससे आपको ये पता चल जाता है कि आपके कितने सेक्शन में कितने क्वेश्चंस आपको टोटल करने हैं। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज के इस लाइव सेशन को। लेकिन स्टार्ट करने से पहले दोस्तों इस लाइव सेशन के लिंक को अपने सभी दोस्तों के साथ अभी के अभी शेयर कर दीजिए, ताकि वो भी इससे जुड़ जाएं और Economics से संबंधित जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं उनके उसके बारे में उन्हें भी पता चल जाए। तो चलिए आज के लाइव सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं बच्चों, सेक्शन ए है हमारा, जिसमें आपके 24 क्वेश्चन हैं and you have to give answer only 20। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक गतिविधि है? उपभोग, पिता का पुत्र को बढ़ाना, पार्टी में शामिल होना, छात्रवृत्ति। तो यहाँ पे जो आर्थिक गतिविधि है वो है उपभोग। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आर्थिक समस्याओं का कारण नहीं है? ऑप्शन ए सीमित संसाधन, सेकंड सीमित मानव आवश्यकताएं, सी संसाधनों के वैकल्पिक प्रयोग एंड डी चयन की समस्या। तो जो कारण नहीं है वो है चयन की समस्या। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है थर्ड, ऐसा व्यक्ति जो किसी अन्य शक्ति के लिए कार्य करता है और इसके लिए वेतन के रूप में भुगतान प्राप्त करता है वह क्या कहलाता है? उत्पादक, उपभोक्ता, सेवा प्रदाता या फिर सेवाधारक। तो ये कहलाता है सेवाधारक। ठीक है, अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, एक वचन के रूप में निम्नलिखित में से कौन सी सांख्यिकी नहीं है? आंकड़ों का संकलन, प्रस्तुतिकरण, वर्गीकरण या फिर व्यवस्थित रूप से संग्रहित संख्यात्मक आंकड़े। तो इसका है ऑप्शन डी, जो सांख्यिकी नहीं है वो है ऑप्शन नंबर डी, व्यवस्थित रूप से संग्रहित संख्यात्मक आंकड़े। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है फाइव, यहाँ पे देखिए बच्चों हमें कथन और कारण दिए गए हैं। ठीक है, देखिए कथन है कि कथन एक है, आर्थिक, सॉरी आर्थिक नियोजन में सांख्यिकी का कोई महत्व नहीं है। सेकंड है, सांख्यिकी के द्वारा जटिल तथ्यों को सरल बनाया जाता है। अब हमें यह चयन करना है कि दोनों सत्य हैं असत्य हैं, कौन सा सत्य है असत्य है, ये बताना है। ठीक है, तो इसमें से बच्चों जो आपका कथन है फर्स्ट, ये तो आपका गलत है यानी कि असत्य है, और कथन दो जो है ये आपका सही है, तो ऑप्शन डी हमारा राइट होगा। ठीक है, कथन एक असत्य है, कथन दो सत्य है।
अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर है सिक्स। यहाँ पे कुछ आंकड़े दिए गए हैं बच्चों, ये आंकड़े हमें पढ़ने हैं। आंकड़ों, आंकड़े जो मूल स्रोत से पहली बार संग्रहित किए जाते हैं क्या कहलाते हैं? प्राथमिक आंकड़े, द्वितीयक, आंतरिक या फिर प्रकाशित। तो आपको भी पता है प्रथम बार संग्रहित किए गए आंकड़ों को प्राथमिक आंकड़े कहते हैं। ठीक है। सेवन है, जन अन्वेषण के अंतर्गत जनसंख्या अनंत हो तब हमें किसका प्रयोग करना चाहिए? संग, संगणना विधि, प्रतिचयन विधि, उपभोक्ता दोनों, सॉरी उपरोक्त दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सेवन का है ऑप्शन नंबर बी, प्रतिचयन विधि का हमें उपयोग करना चाहिए। ठीक है। एट है, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण निम्न में से कौन से आंकड़े प्रकाशित करता है? कुल जनसंख्या, जनसंख्या घनत्व, लिंग अनुपात या फिर रोजगार। तो ये रोजगार के आंकड़े प्रदर्शित करता है। ठीक है, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण रोजगार के आंकड़े प्रकाशित करता है। नाइन है, वर्ग पंद्रह से बीस के बीस का मध्य बिंदु क्या होगा? तो मध्य बिंदु आपको बहुत ही आसानी से पता होगा, बीच का क्या होगा? सत्रह पॉइंट पाँच। ठीक है। क्वेश्चन है टेन, बारंबारता विवरण से सांख्यिकीय गणना आधारित होती है वास्तविक मूल्यों पर, ऊपरी वर्ग की सीमाओं पर, निचली वर्ग की सीमाओं पर, वर्ग के मध्य बिंदुओं पर। तो जो वातावरण बारंबारता वितरण है वो सांख्यिकी गणना वर्ग के मध्य बिंदुओं पर आधारित होती है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर है इलेवन, निम्न में से कौन सा विविक्त चर है? यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा विविक्त चर है? कर्मचारियों की संख्या, कर्मचारियों की आय, कर्मचारियों की ऊंचाई, कर्मचारियों का वजन। तो यहाँ पे जो आपका इलेवन है इसका है ऑप्शन ए, कर्मचारियों की संख्या, ये एक विविक्त चर है। ठीक है। ट्वेल्व है, आर्थिक समस्या के कारण, सॉरी आर्थिक समस्या किसके कारण उत्पन्न होती है? देश की उच्च जनसंख्या, खरीदारों के बीच प्रतिस्पर्धा, संसाधनों के वैकल्पिक उपयोग, निर्माता अधिकतम लाभ चाहता है। तो ऑप्शन सी है, संसाधनों के वैकल्पिक उपयोग के कारण आर्थिक समस्या उत्पन्न होती है। ठीक है। तो आई होप बच्चों अभी तक के बारह प्रश्न आपको समझ में आए होंगे, और अभी तक आपने अगर इस लिंक को शेयर नहीं किया अपने सभी दोस्तों के साथ तो शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इससे जुड़ जाएं और आपकी Economics के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के बारे में उसे भी पता चल जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसमें देखिए कॉलम वन एंड कॉलम सेकंड दिया हुआ है, इसमें से जो सही मिलान है हमें उसका चयन करना है। तो सही मिलान है हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ, संचय आवृत्ति चक्र एंड ओजाइव। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे आप देख पाएंगे, ऑप्शन डी ये हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, यहाँ पे कथन दो दिए हुए हैं और हमें यहाँ पे बताना है कौन सा गलत है कौन सा सही है। कथन एक है, बहुलक को ग्राफीय रूप में निर्धारित नहीं किया जा सकता है।
तो यहाँ पे देखिए जो आपका कथन एक है ये तो आपका गलत हो गया। दूसरा है बहुलक चरम पदों के मूल्य से प्रभावित नहीं होता है, ये सही है। तो यहाँ पे देखते हैं हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ, कथन ए सही है, सॉरी कथन ए गलत है, कथन दो सत्य है, ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा। सेवनटीन है, प्रत्यक्ष विधि के द्वारा समांतर माध्य ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? तो सूत्र होता है हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है। सिक्सटीन है, निम्न में से किसका संबंध व्यष्टि अर्थशास्त्र से होता है? देश की कीमत दर में वृद्धि, रोज बेरोजगारी की समस्या, राष्ट्रीय आय, टाटा स्टील की आय। तो ऑप्शन डी टाटा स्टील की आय, इसका संबंध व्यष्टि अर्थशास्त्र से होता है। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है seventeen, nine, thirteen, fourteen, sixteen and eighteen, इसका माध्य क्या होगा? तो इसका सिंपल सा माध्य आपको भी पता है, चौदह होगा। ठीक है, एटीन है, वस्तुओं की कितनी मात्रा का उत्पादन किया जाए, ये संबंध अर्थशास्त्र की कौन सी केंद्रीय समस्या से है? देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है कितनी समस्या की जाए, तो कितनी वाले ये जो शब्द जितने भी होते हैं ये जुड़े होते हैं आपके कि क्या उत्पादन किया जाए। ठीक है, तो ऑप्शन ए क्या उत्पादन किया जाए, ये इस समस्या से जुड़ा हुआ है। ठीक है, नाइनटीन है, उपयोगिता को गणनावाचक दृष्टिकोण में किसके द्वारा मापा जाता है? रुपए, डॉलर, यूटिल्स या फिर सीमांत उपयोगिता। तो इसे मापा जाता है यूटिल्स में। ठीक है, ट्वेंटी है, दो वस्तुओं की स्थिति में उपभोक्ता संतुलन की शर्त इसमें से क्या होगी? तो वो शर्त होगी आपकी option B, M U X upon में P X equal to M U Y upon में P Y, option D right है। ट्वेंटी वन है, निम्न में से किसकी मांग बेलोचदार होगी? नमक, एयर कंडीशनर, स्कूटर या फिर प्राकृतिक वस्तु। तो इसका ऑप्शन ए राइट होगा हमारा, नमक। ठीक है, ट्वेंटी टू है, यहाँ पे कथन और कारण आ, मतलब दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन है कि बड़ी संख्या में निकट स्थानपन्न वाली एक वस्तु की मांग अधिक लोचदार होती है। कथन दो है, विलासिता की वस्तुओं की मांग प्रायः अधिक लोचदार होती है। तो यहाँ पे देखा जाए तो आपका कथन ए भी सही है और कथन दो भी सही है। तो यहाँ पे देखते हैं हमारा जो ऑप्शन ए होगा कि दोनों कथन सत्य हैं, ये राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, यदि किसी वस्तु की कीमत बीस प्रतिशत होने के कारण उसकी मांग में बीस प्रतिशत का परिवर्तन होता है तो मांग की कीमत लोच कितनी होगी? तो मांग की कीमत लोच होगी E D equal to one. ठीक है, ट्वेंटी फोर है, बजट रेखा का ढलान होता है। तो बजट रेखा का ढलान आपको भी पता है, पी एक्स अपॉन में पी वाई, पी एक्स अपॉन में पी वाई बजट रेखा का ढलान होता है। तो इस तरह से बच्चों हमारे सेक्शन बी यहाँ, सेक्शन ए यहाँ पे ख़त्म हो गया है, जिसमें आपके चौबीस प्रश्न थे और आपको किन्हीं बीस प्रश्नों के उत्तर देने थे। अब हमारा ऑप्शन नंबर जो है यानी कि सेक्शन नंबर जो है वो बी यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपके टोटल चौबीस प्रश्न हैं। चौबीस में से आपको किन्हीं बीस प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ठीक है, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, स्थानिक वर्गीकरण डैश के आधार पर आंकड़ों को समूहित करने को कहते हैं। परिस्थिति, स्थान, समय या गुण। तो इसको कहते हैं स्थान। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स है, यदि पारस सौ है और वर्ग अंतराल बीस है तब वर्गों की संख्या कितनी होगी। तो वर्गों की संख्या निकालने के लिए क्या करते हैं, पारस बटे में अंतराल, यानी कि बीस को अगर हम पाँच से डिवाइड करेंगे, सॉरी बीस को अगर हम सॉरी सौ को हम बीस से डिवाइड करते हैं तो ऑप्शन सी पाँच हमारा राइट आंसर आएगा। ठीक है, ट्वेंटी सेवन है, एक वितरण के चिन्ह बारह, सोलह, बीस एंड चौदह, तब प्रथम वर्ग अंतराल कितना होगा, दस से चौदह। तो यहाँ पे देखिए दो दो का गैप आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ठीक है, पहले सॉरी मतलब पहले चार चार का यहाँ पे गैप आपको देखने को मिल रहा है। तो चार का गैप इनमें से कहाँ पे है, देखिए आपको ग्यारह से पंद्रह में दिख रहा है, नहीं है। दस से पॉइंट पाँच से दस पॉइंट पाँच में नहीं, यहाँ पे पॉइंट तो दर्शाया नहीं गया है, यहाँ पे पॉइंट भी नहीं दर्शाया गया है। तो यहाँ पे देखिए एक तो आपकी जो संख्याएं हैं वो इक्वल में, यानी कि जो दो से कट सकती हैं उससे संबंधित है, तो ऑप्शन हमारा ए इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, ट्वेंटी एट है कि कक्षा ग्यारह के विभिन्न वर्गों के लिंग अनुसार छात्रों की संख्या को दर्शाने वाली सारणी कलानुक्रमिक सारणी, गुणात्मक सारणी, भौगोलिक सारणी या फिर मात्रात्मक सारणी। तो ये सारणी कहला, कहलाती है गुणात्मक सारणी। ठीक है, ट्वेंटी नाइन में देखिए कथन है पहला कि सारणी के स्तंभों के लिए शीर्षक और उपशीर्षक के स्तंभ शीर्षक कहते हैं। सारणीयन की स्थिति में शीर्षक का अभिप्राय क्षैतिज पंक्तियों के शीर्षक से होता है। तो इसका जो है कि जो ऑप्शन फर्स्ट है कथन वाला, कथन एक ये तो हमारा सही है, कथन दो हमारा गलत है। तो ऑप्शन सी आप यहाँ पे देख पाएंगे, कथन एक सत्य है, कथन दो हमारा गलत है। ठीक है, थर्टी है, यहाँ पे फिर से एक दो कथन दिए गए हैं, पढ़ते हैं कथनों को। पहला कथन है आयात चित्र में कोई रिक्त स्थान नहीं छोड़ा जाता है, बिल्कुल सही। आयात चित्र एक आयामी लेख है, ये गलत है, आयात चित्र कोई आयामी लेख नहीं है। तो ऑप्शन सी आप यहाँ पे देख पाएंगे, कथन एक सत्य है, कथन दो गलत है, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, अगला है थर्टी वन, तोरण ग्राफीय रूप से निम्न को ज्ञात करने में मदद करता है, बहुलक को, माध्य को, माध्यिका को या फिर वर्ग चिन्ह को। तो ग्राफीय रूप से निम्न जो है वो हमें माध्यिका को ज्ञात करने में मदद करते हैं। अगला क्वेश्चन है थर्टी टू, यदि किसी श्रेणी का बहुलक तेरह और माध्यिका इक्कीस हो तब उसका माध्य जो है वो कितना होगा? बाईस, तेईस, चौबीस या फिर पच्चीस। तो उसका माध्य होगा पच्चीस। ठीक है, अगला थर्टी थ्री, दस प्रेक्षणों का माध्य चौदह है तो एक नया प्रेक्षण पच्चीस जोड़ने पर नया माध्य कितना होगा? तेरह, चौदह, पंद्रह या फिर सोलह। तो नया माध्य जो निकलेगा वो होगा आपका फिफ्टीन। ठीक है, थर्टी फोर है, कथन ए कहता है कि माध्य को ग्राफीय रूप में प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है। कथन दो है, माध्य चरम मूल्यों से प्रभावित होता है। तो यहाँ पे दोनों ही कथन हमारे सही हैं, कथन एक भी सही है, कथन दो, ये दोनों ही सही हैं। अगला थर्टी फाइव, समांतर माध्य से सभी मंदों, मंदों के विचलनों का योग क्या होता है? शून्य, एक से अधिक, एक या फिर ऑप्शन डी। तो थर्टी फाइव का हमारा ऑप्शन ए सही होगा, जो योग होता है वो शून्य होता है। ठीक है, थर्टी सिक्स, एक श्रेणी में सबसे अधिक बार आने वाला जो मूल्य होता है वो क्या कहलाता है? माध्य, बहुलक, माध्यिका या फिर बारंबारता। तो वो जो बहुलक होता है जो सबसे अधिक बार आता है, ठीक है, उसे हम कहते हैं बहुलक। ऑप्शन बी हमारा राइट है। थर्टी सेवन है, दो तीन चार तीन छः तीन एक्स चार पाँच चार सात, तो इसमें बहुलक चार है, तो एक्स का मान क्या होगा? यहाँ पे एक्स का मान हमें ज्ञात करना है। तो एक्स जब बहुलक हमारा चार है तो एक्स का मान अगर हम निकालें तो वो भी हमारा चार ही होगा। ठीक है, क्योंकि चार जो है वो तीन बार यहाँ पे आया हुआ है, तो ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। सेकंड है, सॉरी थर्टी एट है, अभिकथन और कारण है। यहाँ पे अभिकथन है कि चार मदों का समांतर माध्य चालीस है, यदि प्रत्येक मद में से पाँच घटा दिया जाए तब नया समांतर माध्य जो है वो पाँच होगा, सॉरी पैंतालीस होगा। कारण, किसी श्रेणी के प्रत्येक मद में एक निश्चित संख्या बढ़ाने पर समांतर माध्य भी उच्च संख्या के बराबर बढ़ जाएगा। तो थर्टी एट में देखिए क्या है कि जो अभिकथन है वो हमारा गलत है और जो कारण है वो हमारा सही है। तो यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन डी, अभिकथन गलत है, कारण सही है। ठीक है, अगला देखते हैं थर्टी नाइन, अभिकथन है, एक सेकेंड, हाँ अभिकथन है भारतीय अर्थव्यवस्था में कीमतें लगातार बढ़ रही हैं, यह एक सकारात्मक अर्थशास्त्र का उदाहरण है। ठीक है, हाँ सही है। कारण सकारात्मक अर्थशास्त्र में आर्थिक समस्याएं क्या हैं इसका अध्ययन किया जाता है, तो ये भी ठीक है। तो यहाँ पे कथन और कारण दोनों सही हैं और सही भी हैं और व्याख्या भी हो रही है, तो ऑप्शन ए बच्चों हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात करते हैं। अभिकथन के अनुसार घटती हुई सीमांत उपयोगिता नियम के अनुसार जैसे जैसे हम एक वस्तु की अधिक इकाइयों का उपभोग करते हैं, हर अगली इकाई से प्राप्त होने वाली उपयोगिता गिरती है। कारण जब एम यू ऋणात्मक होता है तब टी यू घटती है। हाँ बिल्कुल सही है, अभिकथन और कारण दोनों सही हैं और ये कारण बताता है कि ऐसा क्यों होता है। तो ऑप्शन ए हमारा राइट है कि अभिकथन कारण सही है और कारण अभिकथन की सही व्याख्या भी कर रहा है। ठीक है, अगला देखते हैं। अभिकथन है कि अंधिमान चक्र की ओर गिरता है, अंधिमान चक्र नीचे की ओर, सॉरी जो वक्र होता है वो नीचे की ओर गिरता है। कारण एक वस्तु की अधिक इकाइयों का उपयोग करने के लिए दूसरी वस्तु की कुछ इकाइयों का त्याग करना पड़ता है। सही है, तो अभिकथन भी हमारा सही है, कारण भी सही है और अभिकथन कारण की सही व्याख्या भी बच्चों यहाँ पे कर रहा है, तो ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है फोर्टी टू। यहाँ पे कॉलम फर्स्ट एंड सेकंड दिया हुआ है, इसमें से जो सही युग्म है यानी कि सही मिलान जो है हमें उसका चयन करना है। तो सही मिलान है हमारा ऑप्शन नंबर फोर, पूरक वस्तुएं डी यानी कि पेन और स्याही। तो यहाँ पे देखेंगे जो विकल्प यहाँ पे दिया हुआ है, इस विकल्प में ऑप्शन फोर्थ है, फोर्थ का डी, ये हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखते हैं। अगला एक यहाँ पे ग्राफ दिया हुआ है, इसमें से हमें बताना है कि आरेख मांग में जो वृद्धि की स्थिति है वो कौन सा ग्राफ इसमें से दर्शा रहा है। आरेख मांग में जो वृद्धि है वो इसमें से कौन सा ग्राफ दर्शा रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो ऑप्शन सी है ये इसकी वृद्धि को दर्शा रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा इसका राइट हो जाएगा। देन ये जो क्वेश्चन है वो विजुअल एम्पायर चैलेंज बच्चे हैं उनके लिए है कि पेट्रोल की कीमत में कमी के कारण कार के मांगों में वक्र में डैश होगा। तो ये जो है इसका होगा ऑप्शन बी, दाईं ओर खिसकाव। ठीक है, फोर्टी फोर है, यहाँ पे एक कथन दिया गया है, मांग में संकुचन समान मांग वक्र के साथ ऊपर की ओर चलन होता है। कथन दो है, दी गई वस्तु की कीमत में वृद्धि के कारण मांग वक्र पर चलन ऊपर की ओर होता है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा ये कथन फर्स्ट है एंड कथन जो सेकंड है ये दोनों ही सही हैं, तो ऑप्शन ए हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फोर्टी फाइव की बात करते हैं, यदि वस्तु एक्स की एम यू एक्स सिक्सटी है और वस्तु वाई की एम यू वाई चालीस हो तो वस्तु एक्स की कीमत बारह रुपये है, तब संतुलन की अवस्था में वाई की कीमत क्या होगी? आठ, नौ, दस या फिर बारह। तो उस समय वस्तु की कीमत होगी आठ रुपये। ठीक है, वस्तु की कीमत होगी आठ रुपये। फिफ्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स है, एक वस्तु की कीमत लोच माइनस ज़ीरो पॉइंट टू है, यदि वस्तु की कीमत में पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है तब वस्तु की मांग में कितने प्रतिशत की कमी होगी? तो फोर्टी सिक्स का ऑप्शन ए सही होगा, एक प्रतिशत। ठीक है, क्योंकि ज़ीरो पॉइंट टू कितना बनेगा हमारा, एक प्रतिशत के अराउंड। अगला फोर्टी सेवन, श्रम प्रधान तकनीक को चुना जाता है किसके द्वारा? विकसित अर्थव्यवस्था, श्रम अतिरेक अर्थव्यवस्था, पूंजी अतिरेक अर्थव्यवस्था या फिर खुली अर्थव्यवस्था में। तो ऑप्शन बी श्रम अतिरेक अर्थव्यवस्था में श्रम प्रधान तकनीक को चुना जाता है। फोर्टी एट है, अभिकथन और कारण दिए गए हैं। अभिकथन के अनुसार बजट रेखा की तुलना में बजट सेट एक व्यापक अवधारणा है। कारण, बजट सेट के बंडल या तो बजट रेखा पर या उसके नीचे स्थित होते हैं। तो यहाँ पे अभिकथन आपका सही है, कारण भी सही है और व्याख्या भी हो रही है, तो ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे बच्चों आपका सेक्शन बी खत्म होता है, जिसमें आपके कथन, मिलान वाले क्वेश्चंस एंड जो आ, सूत्र वाले प्रश्न थे, यानी कि आ, कुछ आरेख वाले भी थे और कुछ आपके जो मल्टीपल चॉइस के थे वो भी थे, वो हमने यहाँ पे कर लिए। एंड आई होप बच्चों आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब हमारा सेक्शन सी यहाँ से स्टार्ट होगा, तो सेक्शन सी की तरफ हम बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए सेक्शन सी दिया हुआ है। सेक्शन सी में आपके बारह प्रश्नों में से किन्हीं दस प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। तो यहाँ पे आप बच्चों देख सकते हैं सेक्शन सी में हमारे जो ये जो टेबल है ये आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन से फिफ्टी फोर यानी कि छः क्वेश्चन के लिए बनी है। तो इसे हम पढ़ेंगे और इसी से संबंधित हम प्रश्न देखेंगे। तो इसे आप वीडियो को पॉज करके अच्छे से समझ लीजिए। फोर्टी नाइन क्वेश्चन है, सत्तर से नब्बे का वर्ग चिन्ह कितना होगा? ठीक है, वर्ग चिन्ह इसका कितना होगा? सत्तर, पचहत्तर, अस्सी, नब्बे। तो ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, अस्सी वर्ग होगा। फिफ्टी है, बहुलक वर्ग कौन सा है? आपके ऑप्शन है तीस से पचास, पचास सत्तर, सत्तर नब्बे या फिर नब्बे एक सौ दस। तो जो बहुलक वर्ग है वो है पचास सत्तर।
51 है, माध्यिका वर्ग कौन सा है? तीस पचास, पचास सत्तर, सत्तर नब्बे, नब्बे एक सौ दस। तो माध्यिका वर्ग है हमारा ऑप्शन नंबर बी पचास सत्तर। ठीक है, 52 है, पचास सेंटीमीटर से अधिक ऊंचाई वाले पौधे की कुल संख्या कितनी है? चालीस, तीस, पचपन या फिर पैंसठ। तो उनकी कुल संख्या का जो योग है वो है पैंसठ। ठीक है, 53 है, सत्तर सेंटीमीटर से कम ऊंचाई वाले पौधों की कुल संख्या कितनी है? साठ, पैंतीस, चालीस या फिर पच्चीस। तो आप देखेंगे आलेख में इसकी संख्या है साठ। ठीक है, 54 है, उपरोक्त तालिका में दिए गए आंकड़ों से माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो अगर हम जो तालिका हमें दिखाई गई है उसकी अगर माध्यिका ज्ञात करेंगे तो माध्यिका आएगी आपकी बासठ। ठीक है, अब उसके बाद प्रश्न संख्या पचास से सॉरी पचपन से साठ के लिए एक अलग गद्यांश दिया हुआ है, अलग स्रोत दिया हुआ है। उससे पहले आप क्वेश्चन नंबर 49 एंड 54 के लिए जो आपको समझाया गया है उसे अच्छे से समझ लीजिए। ठीक है, 49 का ऑप्शन सी राइट होगा, 50 का ऑप्शन बी राइट होगा, 51 का ऑप्शन डी राइट होगा, 52 का ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, 53 का ऑप्शन नंबर ए राइट होगा एंड 54 का ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 56 एंड सॉरी 55 से 60 के लिए। तो इस कथन को, ये जो स्रोत है, इसे अच्छे से पढ़ लीजिए। ठीक है, नीचे भी है यहाँ पे दो लाइन, इसे भी पढ़ लीजिए। अब हम प्रश्न की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 है, अधिकतर लोग इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने को प्राथमिकता क्यों देते हैं? समय की बचत, कम टैक्स लगना, सुविधाजनक सफ़र या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो है हमारा ऑप्शन बी, कम टैक्स लगना, ये अधिकतर लोग इसीलिए इलेक्ट्रिक वाहन खरीदते हैं। अगला क्वेश्चन है 56, इलेक्ट्रिक वाहन से ड्राइविंग लागत कितने प्रतिशत तक कम हो जाती है? तो इकहत्तर प्रतिशत तक। ठीक है, 57 है, इलेक्ट्रिक वाहनों की मांग बढ़ने से पेट्रोल वाहनों की मांग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मांग में संकुचन होगा। ऑप्शन जो फिफ्टी सेवन है इसका ऑप्शन डी राइट होगा, मांग में कमी होगी। 58 है, एक कथन है कि इलेक्ट्रिक वाहनों से भविष्य में वाहनों की संख्या अत्यधिक बढ़ जाएगी। कथन दो है, इलेक्ट्रिक वाहन से ड्राइविंग की लागत बढ़ जाएगी। तो बच्चों यहाँ पे हमारा जो कथन एक है, ठीक है, ये तो हमारा सही है, लेकिन कथन दो हमारा गलत है। तो ऑप्शन सी हमारा इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, 59 है, अभिकथन और कारण है यहाँ पे। अभिकथन है, इलेक्ट्रिक वाहनों की तुलना में पेट्रोल या डीजल वाहन की उत्पाद शुल्क में शुल्क की लागत कम होती है। कारण, इलेक्ट्रिक वाहन पर सरकार कम टैक्स लगाती है।
तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए जो है हमारा, सॉरी ऑप्शन डी जो है कि अभिकथन तो हमारा गलत है लेकिन कारण हमारा सही है, तो ऑप्शन डी हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आखिरी प्रश्न है, अभिकथन कहता है कि हरित वाहनों की बढ़ती हुई मांग संख्या से खजाने में टैक्स के रूप में कम धन जा कम धन आएगा, इलेक्ट्रिक वाहन पर सरकार टैक्स नहीं लगाती। तो यहाँ पे हमारा जो है वो ऑप्शन सी अभिकथन सही है कारण गलत है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से बच्चों आज का ये question paper यहाँ पे ख़त्म होता है। आज का हमारा लाइव का सेशन भी यहाँ पे ख़त्म होता है। आशा करता हूँ बच्चों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।